हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं मैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और उतनी अच्छी आपकी पढ़ाई भी चल रही होगी। आपको सबको पता है कि 26 मई 26 मई 2024 को नेक्स्ट प्रीलिम्स होने वाला है। यूपीएससी का कैलेंडर आप सब देख चुके हैं। आज तारीख हो चुकी है 1 जून। आपके पास करीब करीब 360 दिन के आसपास समय है आपके पास। ये 360 दिन का समय आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जो लोग 2024 और साथ ही साथ जो लोग 2025 की तैयारी कर रहे हैं। बहुत बेसिक बेसिक चीज़ें आपको पता लग गई होंगी पेपर देखने के बाद कि बेसिक और फाउंडेशन चीज़ें कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं। प्रीलिम्स में जो सवाल यूपीएससी आपसे चाहती है आप उनको हल करें, वो बहुत बेसिक बेसिक सवाल हैं, आपको उनके लिए बेसिक और फाउंडेशन नॉलेज चाहिए। आपको पता है हम लोगों ने climatology शुरू कर दिया था और climatology में हम लोग बात कर रहे थे वायुमंडल से रिलेटेड, हम बात कर रहे थे वायुमंडल की। वायुमंडल में हमने दो चीजें देखी थी। वायुमंडल का हमने जाना था संगठन, दूसरे इसको हमने बोला था वायुमंडल का कंपोजिशन कैसा है। साथ ही साथ हमने बात करी थी कि वायुमंडल की संरचना, संरचना में हमने बात करी थी कि वायुमंडल की जो संरचना है वो किससे, सकेंद्रीय परतों से मिलके क्या बना है, वायुमंडल बना है। ये बातें हम बहुत अच्छे से कर चुके थे। और इस सकेंद्रीय परतों को हमने एक और नाम से जाना था, हमने उनको बोला था मंडल। अच्छा, ये जो भी हमने सकेंद्रीय परतों के बारे में बात करी थी या जो भी मंडलों के बारे में हमने बात करी थी, ये हमने किसके आधार पे बात करी थी, तो हमने देखा था ये सब जो डिवीजन हुआ है, जो हमने विभाजन किया है, ये हुआ है तापीय विशेषता के आधार पर। किसके आधार पर हुआ है? तापीय विशेषताओं के आधार पर ही हमने विभाजन करा है किनका, मंडलों का। आपसे पूछा जाए कितने मंडल हैं, या मैं इस तरीके से सवाल पूछूं कि पृथ्वी की सतह के निकट आपको कौन सा मंडल देखने को मिलेगा, तो आपको पता होना चाहिए वो मंडल था क्षोभ मंडल। और क्षोभ मंडल को अंग्रेजी में कहा जाता है ट्रोपोस्फेयर। ये जो ट्रोपोस्फेयर है, ये जो शब्द है हमने देखा था किससे, ग्रीक भाषा के एक शब्द से मिलके बना है, जिस जो शब्द कौन सा है, ट्रोपोस जो शब्द है। और ट्रोपोस शब्द का अगर आप मतलब जानोगे तो वो क्या था, वो था विक्षोभ। तो आपसे पूछा जाए कि वायुमंडल में ऐसा कौन सा मंडल है जहां पे आपको विक्षोभ देखने को मिलेंगे, तो वो मंडल है क्षोभ मंडल। और इस विक्षोभ से ही हमने एक शब्द उठाया किसको, उससे हमने बनाया क्षोभ मंडल। अच्छा, क्षोभ मंडल की जब हमने बात करी थी तो हमने एक ये चीज आपको याद आनी चाहिए, 75% द्रव्यमान।
ये क्या है पिचहत्तर प्रतिशत द्रव्यमान? तो हमने देखा था पूरे वायुमंडल का, पूरे वायुमंडल का कितना प्रतिशत द्रव्यमान आपको क्षोभ मंडल में देखने को मिलेगा? पिचहत्तर प्रतिशत द्रव्यमान आपको देखने को मिलेगा। वहीं पे अगर बात की जाए कि पृथ्वी के सतह के निकट आपको कौन सी गैसें देखने को मिलेंगी? आपको भारी गैस देखने को मिलेंगी। कौन सी? भारी गैस, या मैं कहूं हैवी गैसेस, हैवी गैसेस आपको देखने को मिलेंगी। और जैसे जैसे सतह से दूर जाते जाओगे आपको कौन सी गैसेस देखने को मिलेंगी? हल्की गैस आपको देखने को मिलेगी। एक और हमने बात आ, करी थी यहाँ पे क्षोभ मंडल में, अगर आपको याद हो तो हमने तापीय प्रतिलोमन की बात करी थी, या मैं कहूँ उसको हमने बोला था टेम्परेचर, टेम्परेचर इन्वर्जन। क्या बोला था उसको? टेम्परेचर इन्वर्जन हमने उसको बोला था। क्या होता है ये टेम्परेचर इन्वर्जन? हमें पता है कि क्षोभ मंडल में अगर बात की जाए तो क्षोभ मंडल में जैसे जैसे क्या होगा, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी तापमान में लगातार क्या आती जाएगी, गिरावट आती जाएगी। किस दर से ये गिरावट आती है? तो इस दर को हमने बोला था, इसको बोला जाता है सामान्य, सामान्य पतन दर, या इसको मैं कह सकता हूं यह है आपकी नॉर्मल लैप्स रेट। ये क्या है आपकी नॉर्मल लैप्स रेट है। ये बात हमने कर ली थी कि जैसे जैसे क्षोभ मंडल में, जैसे जैसे कहाँ पे क्षोभ मंडल में क्या बढ़ेगी, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी, ऊंचाई बढ़ेगी क्या कम होता जाएगा, तापमान कम होता जाएगा। इसका मतलब ठंडी हवा नीचे होगी और गर्म गर्म हवा नीचे होगी और ठंडी हवा कहाँ होगी, ऊपर होगी। लेकिन क्या होता है, कभी-कभी स्थिति उल्टी हो जाती है। क्या उल्टी हो जाती है कि ठंडी हवा नीचे हो जाती है, गर्म हवा ऊपर हो जाती है। इसी को टेम्परेचर इन्वर्जन कहा जाता है, तापीय प्रतिलोमता इसको कहा जाता है। सामान्य पतन दर कितनी होती है वो आपको पता है कि साढ़े छह डिग्री सेल्सियस हर एक किलोमीटर पे गिरना शुरू हो जाता है। ये कुछ मुख्य विशेषता हमने कहा देखी थी, कौन से मंडल की हमने बात करी थी, जब हमने क्षोभ मंडल की बात करी थी तो हमने ये कुछ विशेषताएं देखी थी। तो यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये मैं उम्मीद आपसे करता हूँ। ये बात हमने अच्छे से कर ली। हमने ये भी देखा था कि जैसे जैसे तापमान बदल रहा है ऊंचाई के साथ, एक ऊंचाई के बाद ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि वहां पे तापमान में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, ऊंचाई बदलती जाए। जहाँ पे तापमान क्या हो गया, पॉज हो गया है, तो इसको हमने नाम दिया था क्या, ट्रॉपो, ट्रॉपो पॉज इसको नाम हमने दिया था। इसी को हमने क्या बोला था, इसी को हमने बोला था क्षोभ सीमा।
इसके बाद हम लोग पहुंचे थे किस पे, समताप मंडल पे पहुंचे थे। समताप मंडल नॉर्मल लैप्स रेट की हमने बात कर ली, हमने तापीय प्रतिलोमन की बात कर ली, क्षोभ सीमा की हमने बात कर ली थी। हम पहुंचे थे समताप मंडल में। समताप मंडल के नाम पे हमने चर्चा करी थी सबसे पहले कि एक ऐसा मंडल है जिसमें भूगोलवेत्ताओं और साइंटिस्ट को पहले इनिशियली ये डाउट होता था, किस पे डाउट होता था कि ये मंडल ऐसा है कि यहाँ पे भी क्या होना चाहिए, ऊंचाई के साथ समताप मंडल में क्या होना चाहिए, ऊंचाई जैसे जैसे बढ़े, ऊंचाई जैसे जैसे बढ़े क्या बदलना नहीं चाहिए था, तापमान में कोई बदलाव नहीं देखने को मिलते थे। ये क्या बात सही है? हमने बाद में जैसे जैसे विज्ञान का विकास हुआ हमने देखा ये बात सही नहीं है, लेकिन जब शुरू में माना जाता था तो इसी के आधार पे हमने इस मंडल का नाम क्या रख दिया था, समताप, समताप मंडल इसका नाम हमने रख दिया था। ऐसा मंडल जहां पे कैसा रहे, समान ताप रहे, उसको आप समताप मंडल कहोगे। अंग्रेजी में इसे कहा जाता है स्ट्रेटो, स्ट्रेटोस्फीयर। अच्छा, हमने इस समताप मंडल में हमने जो सबसे इंपॉर्टेंट बात करी थी वो क्या थी, वो हमने देखा था कि यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको ओजोन देखने को मिलती है। अच्छा, ओजोन की सांद्रता, मैं कहूँ ओजोन की सांद्रता या ओजोन का कंसंट्रेशन आपको कहाँ ज्यादा देखने को मिलेगा, तो सतह से आप जब 20 से 25 किलोमीटर की ऊंचाई पे चले जाओगे तब ओजोन की सांद्रता, ओजोन का कंसंट्रेशन आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये कहाँ पे आपको देखने को मिल रही है ओजोन, ये आपको देखने को मिलेगी समताप, समताप मंडल पे आपको ये ओजोन देखने को मिलेगी। कहाँ देखने को मिलेगी, स्ट्रेटोस्फीयर में आपको क्या देखने को मिल रही है, ओजोन देखने को मिल रही है। ओजोन का कार्य क्या होता है, तो हमने ओजोन के कार्य में देखा था, ओजोन का कार्य होता है ये फिल्टर का कार्य करती है। किसका ये कार्य करती है, फिल्टर का। किसको ये फिल्टर करेगी, ये फिल्टर करेगी, ये आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये है आपका समताप मंडल, और इस समताप मंडल में आपको क्या देखने को मिलेगी, आपको ओजोन देखने को मिल रही है। ये ओजोन क्या करेगी, जो सूर्य से आने वाली किरणें हैं, सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं उनमें से कुछ किरणें कौन सी किरणें भी होंगी, पैराबैंगनी किरणें भी होंगी। ये नीचे कौन सी किरणों को नहीं आने देगी, ये नीचे पैराबैंगनी किरणों को नहीं आने देगी, उसके अलावा जो किरणें हैं उनको आने देगी। तो ये कौन सी लेयर है, यह है ओजोन लेयर। ये कौन सी लेयर है, इसको कहा जाएगा ओजोन लेयर। इसको आप कहोगे ओजोन लेयर किस तरह का कार्य कर रही है, यहाँ पे ओजोन कार्य कर रही है फिल्टर के रूप में।
ठीक है, हमने ये चीज भी देखी थी कि जब ओजोन, जब ओजोन किस रूप में कार्य करती है, ओजोन जब फिल्टर के रूप में कार्य करती है, ओजोन जब फिल्टर के रूप में कार्य करती है, या मैं कहूं जब ये कौन सी किरणों को रोकती है, अल्ट्रा वायलेट पैराबैंगनी किरणों को सतह पे नहीं आने देती पृथ्वी की सतह पे, तब ये ओजोन क्या करेगी, समताप मंडल का, ओजोन क्या करेगी, जहां पे ओजोन है वहां पे समताप मंडल पे क्या होगा, तापमान में क्या होती जाएगी, वृद्धि होती जाएगी। कहाँ पे होगी ज्यादा, जहाँ पे ओजोन है। इसका मतलब हम लोग आ, पहले कहाँ से चलना शुरू किए थे, हमने सतह से चलना शुरू करा था, क्षोभ मंडल में हम लोग पहुंचे थे, क्षोभ सीमा पे हम पहुंचे थे। अब लगातार तापमान में क्या होती जाएगी, बढ़ोतरी होती जाएगी। तो यहाँ तक हम लोग पहुंच चुके हैं ग्राफ में। ये तीनों चीजें अब आपको पता है। ये जो आपको बता रहा है, ये बात कर रहा है यहाँ पे क्षोभ मंडल की, यहाँ पे बात हो रही है किसकी, क्षोभ सीमा की, यहाँ पे बात हो रही है किसकी, समताप मंडल की। इनको इंग्लिश में क्या क्या कहा जाता है, ये बात हमने करी थी किसकी, ट्रोपोस्फेयर, ये बात हमने करी थी ट्रोपोपॉज, ये बात हमने करी थी स्ट्रेटोस्फीयर के बारे में। यहां तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। हमने ये भी देखा था कि जो एक क्षोभ मंडल है, कौन सा मंडल, जो ये ट्रोपोस्फेयर या क्षोभ मंडल है, इसमें सतह के नजदीक आपको सबसे ज्यादा तापमान क्यों देखने को मिलता है, तो इसके पीछे कारण था पार्थिव विकिरण। क्या कारण था इसके पीछे, इसके पीछे कारण था पार्थिव पटेल नहीं, विकिरण। पार्थिव पटेल भी था, क्रिकेटर है, हाँ अब रिटायर हो चुके हैं वो। तो यहाँ पे कारण था पार्थिव विकिरण। ये पार्थिव विकिरण कहाँ से निकलते हैं, ये वो किरणें हैं जो पृथ्वी से निकलती हैं, ऊष्मा की वो किरण है जो कहाँ से निकल रही है, पृथ्वी से। पृथ्वी पे आई कहाँ से, सूर्य से जो रोशनी टकरा के पृथ्वी से निकल रही है, उसके कारण यहाँ पे क्षोभ मंडल में नीचे निचली सतह का तापमान आपको ज्यादा देखने को मिलेगा। क्षोभ सीमा हमको पता है क्या है। समताप मंडल में क्या हुआ, समताप मंडल में हमने देखा कि किसके कारण यहाँ पे तापमान बढ़ रहा है, यहाँ पे ओजोन के कारण तापमान बढ़ रहा है। और ओजोन कौन सी किरणों को नहीं आने दे रही है? तो हमें पता है ओजोन जो अल्ट्रावायलेट या मैं कहूँ पैराबैंगनी किरणों को कहाँ पे नहीं आने दे रही है, नीचे नहीं आने दे रही है। अच्छा, क्षोभ मंडल में हमने नाम से इसमें एक चीज पता है कि यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलते हैं, विक्षोभ आपको देखने को मिलते हैं। क्या देखने को मिलते हैं यहाँ पे? विक्षोभ आपको देखने को मिलता है, या मैं कहूँ यहाँ पे आपको टर्ब्यूलेंस आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, इस विक्षोभ, टर्ब्यूलेंस या मैं कहूँ हवाओं में या पवनों में क्या होगा, बहुत सारा मिक्सचर एक दूसरे से मिलेंगे, यहाँ पे वो मिश्रण भी आपको देखने को मिलेगा। ये सब कहाँ की बात कर रहे हैं अभी हम, ये सब हम लोग बात कर रहे हैं हाँ क्षोभ मंडल की। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, मिश्रण भी देखने को मिलेगा। अच्छा, इसके अलावा हमने ये भी देखा था कि मौसम संबंधी, कौन सी संबंधी, मौसम संबंधी या वेदर से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं, जितनी भी गतिविधियां होती हैं, वो सब कहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी, वो सब आपको इस क्षोभ मंडल में देखने को मिलेगी। अब आप एक बात बताइए कि जो हवाई जहाज होंगे उनके लिए जो विक्षोभ है, या मैं कहूँ उनके लिए जो मौसम संबंधी गतिविधियां हैं, ये क्या बहुत अच्छी बात है? तो हमें पता है कि अगर हवाएं एक दूसरे से मिल रही हैं तो टर्बुलेंस क्रिएट होगा। टर्बुलेंस हवाई जहाज के लिए तो अच्छा नहीं हो सकता। सोचो आप हवाई जहाज में जा रहे हो और वो एकदम इस प्रकार हिलने लग जाए, ऐसे समझ सकते हो आप कि आप किसी बस में जा रहे हो, बहुत एक तो एक्सप्रेस वे पे आपकी बस चल रही है और एक आ, ऐसी रोड पे, ऐसी सड़क पे आपकी बस चल रही है जो बहुत टूटी फूटी है, आपको वहाँ दचके महसूस होंगे, है ना। तो इसी प्रकार हवाई जहाज में, अब हवाई जहाज की सड़क पे तो चलता नहीं है, हवा में चलता है, लेकिन वहां पे भी आपको कुछ दचके महसूस होते हैं। वो क्यों होता है? वो टर्बुलेंस की वजह से होता है। तो टर्बुलेंस उनके लिए अच्छा नहीं है। तो यहाँ पे स्ट्रेटोस्फीयर एक आदर्श कंडीशन बनाता है किसके लिए, हवाई जहाज उड़ने के लिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको ये जो मौसम संबंधी गतिविधियां ये देखने को नहीं मिलेंगी, टर्बुलेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। अच्छा, आपसे पूछा जाए कि क्या कोई बादल होते हैं जो स्ट्रेटोस्फीयर या समताप मंडल में पहुंच जाते हैं, तो एक प्रकार के बादल होते हैं जिनको कहा जाता है, ये होते हैं सीरस, सीरस बादल, इन्हें कहा जाता है सीरस क्लाउड्स, हम लोग इनको कहते हैं सीरस क्लाउड्स। ये कहां तक पहुंच जाते हैं? ये पहुंच जाते हैं आपके समताप मंडल तक। आपसे पूछा जाए कि बाकी सारे बादल या बाकी सारे मौसम संबंधी जो भी गतिविधियां होंगी वो कहाँ पे होंगी, वो सब होंगी क्षोभ मंडल में होंगी। तो यहाँ तक कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अच्छा, इसके बाद आ, इसी चीज से हम लोग आ, एक और चीज पे पहुंचे थे। वो चीज क्या थी? हमने यहाँ पे ओजोन के बारे में बात करी थी। किसके बारे में? ओजोन के बारे में हमने बात करी थी।
ओजोन दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? एक होती है अच्छी ओजोन जिसे कहा जा सकता है गुड ओजोन, दूसरी होती है बैड ओजोन। अच्छा, गुड ओजोन आपको कहाँ देखने को मिलेगी? तो गुड ओजोन आपको देखने को मिलती है समताप मंडल में, या मैं कहूँ गुड ओजोन आपको देखने को मिलेगी स्ट्रेटोस्फीयर में। साथ ही साथ जो बैड ओजोन है वो आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? ट्रोपोस्फेयर में, या मैं कहूँ कहाँ पे देखने को मिलेगी? क्षोभ मंडल में। अच्छा, ये क्या आ, खुद से बनी हुई है? तो हमें पता है ये खुद से नहीं, ये किससे बनी है? हमने पढ़ा था नॉक्स, आपको याद आ रहा होगा, NOx plus volatile organic compound, इससे क्या बनती है? ये वाली ओजोन बनती है। अच्छा, अब ये बात हमारी हो गई थी, तो ये ओजोन अच्छी नहीं है। क्यों अच्छी नहीं है? क्योंकि ये जो बैड ओजोन है, बैड ओजोन क्या करेगी? स्वास्थ्य संबंधी, क्या करेगी? स्वास्थ्य संबंधी बीमारी आपको दे देगी। आपको आ, किससे? जो श्वास संबंधी जो बीमारी है, स्वास्थ्य आपका बिगड़ जाएगा, श्वास संबंधी आपको क्या हो जाएंगी? बीमारियां हो जाएंगी। तो उस वजह से ये बैड ओजोन इसको कहा जाता है। ये कहाँ से निकलती हैं आपको पता है, पेंट से, गाड़ियों से, इंडस्ट्रीज से, वहाँ से ये बैड ओजोन निकलती है। इसके बाद हमने एक और यहाँ पे बात करी थी, हालांकि वो एनवायरनमेंट पर्यावरण का टॉपिक है, लेकिन हमने यहाँ पे उसकी हल्की सी बात करी थी। वो क्या थी? वो था ओजोन का क्षरण होना, या जैसे हमने बोला था ओजोन, ओजोन डिप्लीशन, क्षरण को इंग्लिश, क्षरण को इंग्लिश में बोलते हैं डिप्लीशन, है ना। तो ओजोन का डिप्लीशन कैसे होता है? तो ये जिस ओजोन के डिप्लीशन की हम लोग बात कर रहे हैं ना यहाँ पे, ये आप हमेशा याद रखना, ये जो ओजोन डिप्लीशन हो रहा है समताप मंडल के ओजोन डिप्लीशन के हम लोग बात कर रहे हैं। अब हमने बात करी थी कि जो भी एसी होते हैं, फ्रिज होता है, ये सब क्या करता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन उत्सर्जित करता है। ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन में इसमें तीन चीजें आपको देखने को मिल रही हैं। क्या क्या? इसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है सी एफ सी, है ना। और पहला जो सी है ये रिप्रेजेंट करता है किसको? क्लोरो को, क्लोरो, और क्लोरो का मतलब है यहाँ पे क्लोरीन, क्लोरीन, ठीक है। दूसरा जो एफ है वो रिप्रेजेंट यहाँ पे करता है किसको? फ्लोरो को, फ्लोरो, और यहाँ पे इसका मतलब है फ्लोरीन, उसके बाद अगर आप बात करोगे तीसरा जो सी है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे, वो रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, कार्बन को। किसको, कार्बन। ये होता है सी एल, ये होता है एफ और ये होता है सी, कार्बन। ये सारे जो सिंबल है ना, ये कहाँ से लिए जाते हैं? अगर आपको याद है पुरानी क्लासेस तो हमने एक टेबल पढ़ी थी जिसको पीरियोडिक टेबल कहा जाता है ना, उस पीरियोडिक टेबल से ये सारे सिंबल लिए जाते हैं। मैं आपको बता भी देता हूँ। देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको सी देखने को मिल रहा है, छह नंबर पे ये क्या है, सी आपको देखने को मिल रहा है, तो ये है कार्बन यहाँ पे बता रहा है। यहाँ पे आपको फ्लोरीन देखने को मिल रहा है, एफ, ये है फ्लोरीन, और फ्लोरीन के नीचे आप देखोगे क्लोरीन आपको देखने को मिलेगा। तो ये बनता है क्लोरो फ्लोरो कार्बन। अब ये क्लोरो फ्लोरो कार्बन क्या करते हैं, ये क्षरण करते हैं किसका, ओजोन का। किस प्रकार क्षरण करते हैं ये, जो क्लोरोफ्लोरोकार्बन का क्लोरीन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का जो क्लोरीन है वो ओजोन के, वो क्या करेगा, ओजोन के, ओजोन से रिएक्शन करेगा। ओजोन में O3 होता है, ओजोन का अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको इस प्रकार देखने को मिलेगा, है ना। ये O, ये हो, तीन चीजें हैं यहाँ पे, तीन ऑक्सीजन आपको दिख रही है। ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन का क्लोरीन है, ये जब रिएक्शन करेगा तो क्या होता है, ये इस प्रकार हो जाता है, इस प्रकार रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा। अब ये क्लोरीन ऑक्साइड और ऑक्सीजन अलग अलग हो गई। अब ये क्लोरीन ऑक्साइड क्या हुआ, टूटता है यहाँ से, और टूटने के बाद क्या होगा, ये क्लोरीन फिर से अलग हो जाएगा, और क्लोरीन फिर से अलग होने के बाद क्या करेगा, दोबारा ये रिएक्शन करना शुरू कर देगा ओजोन के अलग मॉलिक्यूल के साथ। तो इस प्रकार ये कैसी रिएक्शन होती है, इसको कहा जाता है श्रृंखला, या इसे कहा जाता है चैन रिएक्शन। एक बार शुरू हो गई तो फिर ये नहीं रुकती। इसी ऐसी चेन रिएक्शन अगर आपको आपने थोड़ी सी केमिस्ट्री पढ़ी है तो आपको पता होगा जो एटम बम होते हैं, हाइड्रोजन बम, एटम बम वगैरह जो होते हैं, वहाँ पे भी ये चेन रिएक्शन होती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये क्लोरीन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा, ये ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल इसने अलग कर दिया, आ, ये ओजोन का मॉलिक्यूल था। अब आपके पास क्या है, सी एल ओ है और ऑक्सीजन है, ये सी एल ओ और ऑक्सीजन। अब ये सी एल ओ क्या करेगा, ये अलग अलग होगा यहाँ पे, और अलग अलग होने के बाद क्या करेगा, ऑक्सीजन अलग हो गई, ऑक्सीजन इसको अलग कर देगा। तो यहाँ पे आपको क्या मिलता है फिर, ओ और ओजोन इसमें टूट गया। अब आप कहोगे सर ये तो बढ़िया बात है, इससे तो ऑक्सीजन ऑक्सीजन की मात्रा में लगातार क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। लेकिन ये अच्छी बात नहीं है। क्यों अच्छी बात नहीं है? शॉर्ट टाइम के लिए हाँ आप ये कह रहे हो कि ऑक्सीजन में वृद्धि हो रही है, लेकिन आप ये सोचो कि सूर्य से आने वाली पैराबैंगनी जो किरणें हैं वो अब कहाँ तक पहुंचेगी, पृथ्वी की सतह तक पहुंच जाएंगी। क्यों पहुंच जाएंगी? अब क्या नहीं बचा, ओजोन नहीं बची। और अगर अगर क्या हुआ, ये जो अल्ट्रावायलेट या जिनको पैराबैंगनी किरणें कहा जाता है, ये सूर्य से निकल के कहाँ पे पहुंच गई, पृथ्वी की सतह पे पहुंच गई। और हमारे ऊपर अगर डायरेक्टली लंबे समय तक पैराबैंगनी किरणें गिर रही हैं, अल्ट्रावायलेट किरणें अगर गिर रही हैं, तो हमको क्या हो जाएगा, हमको हो जाएगा स्किन कैंसर। क्या हो जाएगा, स्किन कैंसर। तो इसी वजह से आप देखोगे, आप जब पर्यावरण पढ़ोगे तो उसमें बहुत सारे प्रोटोकॉल्स की बात की जाएगी, है ना। जब आप पर्यावरण या एनवायरनमेंट जब आप पढ़ोगे तो बहुत सारे प्रोटोकॉल्स बनाए गए हैं किसके लिए, ओजोन के क्षरण को रोकने के लिए। प्रोटोकॉल्स में आप देखोगे बहुत सारे नाम आप पढ़ोगे, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, वो सब क्या करते हैं, वो सब आ, कोशिश करते हैं कि ओजोन का जो लेयर है वो ज़्यादा क्षरण ना हो उनका, तो वो क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन है इसको, इनका जो उत्सर्जन है इसको क्या कहेंगे वो, कि इनको क्या करो, कम करते हुए चलो। उत्सर्जन इनका कम भी हुआ है, लेकिन अब एक और चीज हमने इससे को रिप्लेस कर दिया था, किससे, हाइड्रोजन एच एफ सी से। क्लोरोफ्लोरोकार्बन पहले हम लोग यूज करते थे, आजकल हम एच एफ सीज यूज करते हैं, हाइड्रोजन फ्लोरोकार्बन। अब इसने कुछ अलग परेशानियां शुरू कर दी हैं। ये सब आप पर्यावरण में पढ़ोगे, लेकिन ये पता होना चाहिए कि आपको ओजोन कहाँ मिलती है, क्या सिर्फ ओजोन समताप मंडल में मिलती है, ओजोन क्षोभ मंडल में मिलती है। अगर ओजोन क्षोभ मंडल में मिलेगी तो वो आपके लिए अच्छी है या नहीं। अब तीसरा जो मंडल है हमारा वो है मध्य मंडल। मध्य मंडल आपको 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे क्या होता है, जब पैराबैंगनी किरणें कहाँ पे रुकती हैं, ओजोन पे रुकती हैं, ओजोन समताप मंडल में स्थित है, तो वहां पे तापमान अधिक होता है। उससे ऊपर अगर आप चले जाओगे, ऊपर मतलब उसके ऊपर मध्य मंडल है, मध्य मंडल में तापमान में क्या होता है, गिरावट होना शुरू होती है। आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि ये एक ये समताप मंडल का क्षेत्र है, यहाँ पे ओजोन है, यहाँ पे तापमान पहुंच गया, अज्यूम हम लोग कर रहे हैं अभी सिर्फ, है ना, 100 डिग्री सेल्सियस, लेकिन यहाँ तक तो सारी किरणें आ ही रही थी। अब आ रही थी तब वो इतनी ज्यादा परेशानी नहीं कर रही थी, लेकिन यहाँ पे उनको रोक दिया गया, तो जब रोक दिया जाएगा तब वो तापमान को बढ़ाएंगी। तो इस वजह से हमने देखा था कि कौन सा मंडल, समताप मंडल में, कौन से मंडल में, समताप मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ रहा था, लेकिन मध्य मंडल में इसका विपरीत होगा। जैसे क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान गिर रहा था, उसी प्रकार मध्य मंडल में भी क्या होगा, ऊंचाई के साथ तापमान गिरता हुआ चलेगा। तो मध्य मंडल समताप मंडल के ठीक ऊपर 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। इस मंडल में भी ऊंचाई के साथ साथ तापमान में क्या होती है, कमी होती है। तो आ, और कौन से मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में कमी हो रही थी, आपको याद होना चाहिए, क्षोभ मंडल में हो रही थी, ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ रही थी तापमान कम होता जा रहा था। फिर समताप मंडल में हमने देखा ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ रही थी तापमान भी बढ़ रहा था, लेकिन मध्य मंडल में जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी तापमान में कमी होती जाएगी। और 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक पहुंचने पे तापमान कितना कम हो जाता है, सोचो माइनस सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास तापमान पहुंच जाता है।
और आ, जैसे हमने बात करी थी स्ट्रेटोपॉज की, जैसे हमने बात करी थी मीजोपॉज की, उसी तरीके से यहाँ पे मीजोपॉज मिलता है। मीजोपॉज क्या है? वो स्थान जहाँ पे पॉज हो चुकी है चीजें, वहां पे तापमान बहुत ठंडा हो जाता है और ये वायुमंडल में सबसे ठंडे स्थान में माना जाता है। मध्य मंडल की यह ऊपरी सीमा को मीजोपॉज के नाम से जाना जाती है। वायुमंडल में सबसे ठंडा मंडल है कौन सा? मीजोस्फेयर। और ये भी आपको पता है कि जैसे पूरा वायुमंडल आपको कहाँ गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ध्रुवों पे और विषुवत वृत्त पे अलग अलग उसकी क्या देखने को मिलेगी, मोटाई देखने को मिलेगी। साथ ही साथ जब मौसम बदलेगा तो वायुमंडल की जो लेयर्स होती हैं, जो मंडल होते हैं, इनकी भी मोटाई जो होगी, इनकी भी जो ऊंचाई होगी, उनमें भी लगातार आपको बदलाव देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे क्या कोई बादल पाए जाएंगे? तो हमने देखा था समताप मंडल में भी एक ही बादल मिलते हैं जिनको सीरस क्लाउड कहा जाता है, सीरस बादल कहा जाता है। यहाँ पे ध्रुवों के ऊपर, सिर्फ कहाँ पे, ध्रुवों के ऊपर आपको एक विशेष प्रकार के बादल देखने को मिलेंगे, उनको कहा जाता है नॉक्टी नॉक्टीलूसेंट बादल, नॉक्टीलूसेंट क्लाउड उनको कहते हैं। अभी आप इस बात से कंफ्यूज मत होना कि ये बादल क्या है, इनका नाम अलग अलग क्यों है। आने आने वाली क्लासेस में हम लोग ये सब पढ़ेंगे कि है ना, सीरस क्लाउड क्या होता है, एल्टो क्लाउड क्या होता है, स्ट्रेटस क्लाउड क्या होता है, ये नॉक्टीसेलुलस क्लाउड क्या होता है, ये सब चीजें हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन अभी आपको सिर्फ ये बात ध्यान रखनी है कि मध्य मंडल में ध्रुवों के ऊपर कौन से क्लाउड मिलेंगे आपको, नॉक्टीलूसेंट क्लाउड मिलेंगे। कहाँ कौन से क्लाउड मिलेंगे? नॉक्टीलूसेंट क्लाउड आपको देखने को मिलेंगे। तो आ, ये हमने देख लिया था, आपको याद होगा कि यह है आपका क्षोभ मंडल, सामान्य पतन दर, यह है क्षोभ सीमा, क्षोभ सीमा के बाद यह है समताप मंडल, समताप मंडल में यह है समताप मंडल की सीमा। यहाँ पे यहाँ से शुरू हो रहा है, देखो यहाँ पे भी जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जा रही है तापमान में कमी आती जा रही है, और तापमान कितना कम हो गया, करीब माइनस सौ डिग्री सेल्सियस के आसपास यहाँ पे पहुंच गया। फिर यहाँ पे एक सीमा देखने को मिल रही है जिसको मीजोपॉज कहोगे आप लोग, और मीजोपॉज जैसे ही आपने क्रॉस किया लगातार देखोगे बहुत तेजी से क्या होता जा रहा है, तापमान बढ़ता जाएगा। क्यों बढ़ता जाएगा? जितनी भी गैसें थी वो आपको कहाँ देखने को मिलेंगी, भारी गैसें यहाँ पे देखने को मिलेंगी, कुछ हल्की गैसें, कुछ कण आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। इसके ऊपर जो वायुमंडल है वो कैसा है, बहुत विरल है। कैसा है वायुमंडल? बहुत विरल है। विरल होने के साथ साथ वो ऊंचाई पे स्थित है, कोई गैस उसमें देखने को मिली नहीं मिल रही है, तो तापमान क्या होगा वहां पे बहुत तेजी तेजी से बढ़ता हुआ चला जाएगा जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी। तो रॉकेट रॉकेट मानो ऊपर से अंतरिक्ष से वो वायुमंडल में प्रवेश कर रहा है, तो ये वाला जो इलाका है, शुरुआती जो इलाका होगा उसके लिए वो बहुत ज़्यादा क्या होता है, गर्म होता है। जैसे जैसे नीचे आ, आता जाता है तापमान में काफ़ी कमी महसूस होगी। सिर्फ समताप मंडल को छोड़ दिया जाए, मध्य मंडल में भी तापमान कम है, क्षोभ मंडल में भी तापमान कम होता जाएगा, लेकिन ऊपर वायुमंडल अत्यधिक विरल है, जिस कारण तापमान काफी अधिक देखने को मिलेगा। तापमान अधिक देखने को मिलता है, इसलिए इस मंडल का नाम ही हमने क्या रख दिया, तापमंडल। इसको कहा जाता है थर्मोस्फीयर। जो तापमंडल है ये मध्यमंडल के ऊपर देखने को मिलेगा। मध्यमंडल 80 किलोमीटर था, ये 80 किलोमीटर से करीब 400 किलोमीटर की ऊंचाई पे आपको क्या देखने को मिलेगा, हाँ, तापमंडल देखने को मिलेगा। यहाँ पे भी आपको पता है कि ऊंचाई जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, अब अब आप वायुमंडल के ऊपरी परत पे जा रहे हो, है ना, तो जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती जाएगी वायुमंडल विरल होता जाएगा, कोई गैस आपको देखने को मिलेगी, लेकिन बहुत कम है ना, बहुत कम गैस देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे ऊंचाई बढ़ने के साथ ही तापमान में वृद्धि शुरू हो जाती है। अनुमान इसका है कि इसकी ऊपरी सीमा पे तापमान करीब कितना देखने को मिलेगा आपको, 1500 डिग्री सेल्सियस हो जाता है। इतनी ऊंचाई पर गैसें अत्यंत विरल हो जाती हैं, इस कारण ऊष्मा में निम्न वृद्धि भी तापमान में भारी वृद्धि का कारण बन सकती है। तो विरल होता है, अगर यहाँ पे भी बहुत सघन होता वायुमंडल तो हो सकता है इतना तापमान देखने को नहीं मिलता। सघन क्यों नहीं होता? क्योंकि जितनी भी भारी गैसें हैं वो पृथ्वी की सतह के पास आपको देखने को मिलेंगी, और जो हल्की गैसें हैं वो इतनी ऊंचाई पे देखने को मिलती हैं। जो हल्की गैसें हैं वो इतनी ऊंचाई पे हैं तो विरल वायुमंडल का निर्माण होता है। उस विरल वायुमंडल के कारण यहाँ पे तापमान काफी अधिक होता है। तापमंडल में वायु के विरल होने के कारण वैज्ञानिक प्रत्यक्ष रूप से तापमान का मापन नहीं कर पाते। उपग्रहों पर होने वाले घर्षण के अनुमान द्वारा वैज्ञानिक यहाँ विद्यमान वायु के घनत्व को आकलित करते हैं तथा तापमान मापा जाता है, तापमान और घनत्व मापा जाता है। क्यों? क्योंकि आप ऊपर जाओगे, थर्मामीटर लगाने के लिए कुछ जगह तो चाहिए ना आपको। अब आप आपका सोचो मुंह ही नहीं है, किसी इंसान का मुंह नहीं है, तो आप वहां पे थर्मामीटर कैसे लगाओगे? तो आप सिर्फ अज्यूम करोगे कि भाई इसको इसको हाथ लगाने के बाद इस तरीके से कुछ महसूस हो रहा है तो हो सकता है इसका तापमान 102 हो, 103 हो। इसी प्रकार यहाँ पे वायुमंडल बहुत विरल है तो वैज्ञानिक इसका सिर्फ अनुमान लगाते हैं। पृथ्वी से भेजी गई, ये इंपॉर्टेंट चीजें यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें, यहीं से सवाल आपका बनेगा। तो पृथ्वी से भेजी गई रेडियो तरंगों को यह संस्तर पृथ्वी की ओर वापस परावर्तित कर देता है। ये संस्तर पृथ्वी की उल्कापिंड और परित्यक्त उपग्रहों अवशेषों की रक्षा करता है। ये अवशेष आ, करते ही इसके अत्यधिक तापमान के कारण जलकर राख में बदल जाते हैं। तो एक तो हमने देखा था उल्कापिंड राख में परिवर्तित हो जाते हैं, यहाँ पे जल जाते हैं, उसका कारण भी यही है। और पृथ्वी से जो रेडियो तरंगे भेजी जाती है ना, उनको भी कौन परावर्तित करेगा? यही परावर्तित करेगा। अब हम आगे देखेंगे तापमंडल के भी क्या कुछ हिस्से होते हैं, उसमें हम देखेंगे एक आयन मंडल होता है, उस आयन मंडल से बेसिकली ये काम होता है। पृथ्वी में तापमंडल में एक परत आयन मंडल स्थित है। कौन सी स्थित है? आयन मंडल। आयन आपको याद होगा कौन से आयन होते हैं? धनायन और ऋणायन होते हैं। आ, उसको कैटायन और एनायन में कहा, कहा जाता है। धनायन क्या होगा? मेरे पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा थे, मैंने किसी को दे दिए इलेक्ट्रॉन, तो मैं क्या होऊंगा? मैं धनायन बन गया। अगर मेरे पास इलेक्ट्रॉन की कमी थी, मैंने किसी से इलेक्ट्रॉन ले लिए, तो मैं क्या बन जाऊंगा? मैं ऋणायन बन जाऊंगा, मैं एनायन बन जाऊंगा। तो यहाँ पे क्या मिलता है आपको? आयन मंडल। मैं आपको बता भी देता हूँ, देखो आयन क्या होते हैं। आयन या मैं कहूँ आवेशित जो चार्ज होता है वो दो प्रकार के आपको देखने को मिलेंगे आयन। बेसिकली एक होता है कैटायन, जिसको बोला जाता है धनायन, इसके पास धन की अधिकता है, इनके लिए धन क्या है? इलेक्ट्रॉन। और दूसरा है ऋणायन, ऋणायन इसे कहा जाता है एनायन। इस पे आवेश होता है पॉजिटिव, इस पे होता है नेगेटिव। तो ये सब क्या है? ये है आयन। तो ऐसे आयन की एक परत आपको कहाँ देखने को मिलेगी? ऐसे आयन की परत आपको आयन मंडल में देखने को मिलती है। इसमें विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं जिन्हें आयन कहा जाता है। और इसी के कारण, इसी आयनों के कारण क्या होता है, जो भी पृथ्वी से आप रेडियो तरंगे भेजते हो, इस आयन मंडल से टकराती है वो और वापस कहाँ जाती है? पृथ्वी पे आ जाती हैं। तो रेडियो जो संचार होता है वो इसी इसी चीज से पूरा हो पाता है। अगर आप में से कुछ लोगों ने फिजिक्स पढ़ी है कक्षा बारह में, तो कक्षा बारह का जो फिजिक्स का सेकंड जो किताब है, सेकंड पार्ट जो है फिजिक्स का, उसमें जो लास्ट चैप्टर है, शायद चैप्टर नंबर पंद्रह है, उसमें कम्युनिकेशन सिस्टम के बारे में आप पढ़ते हो, वहां पे ये चीजें आपको देखने को मिलेंगी। अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई के ऊपर वायु दाब अत्यंत कम हो गया, क्योंकि कैसा हो गया? विरल हो चुका है। इतने कम दबाव के कारण पैराबैंगनी फोटॉन्स और उच्च वेगीय कणों द्वारा वायुमंडल पर लगातार प्रहार होने लगता है और गैसों का क्या होने लगता है? आयनन होना शुरू हो जाता है, आयनाइजेशन होना शुरू हो जाता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ऐसे समझो आप कि ऊपर ऊपर क्या हो रहा है, जो गैसें वो काफी वैसे ही बहुत विरल हैं। अब विरल गैसों में आपको हाइड्रोजन, हीलियम इस प्रकार की बहुत हल्की हल्की गैसें देखने को मिलेंगी। अब वहां पे दबाव भी जो जो प्रेशर है वो भी काफी कम है। जब दबाव भी कम है तो क्या होता है, सूर्य से आने वाले जितने भी आवेशित कण हैं, हमने बात करी थी ना सौर पवनों के बारे में, तो वो सौर पवनें और ये जो यहाँ पे जो हमारे पास गैसें हैं, ये जब दोनों एक दूसरे से मिलती हैं तो इन पे क्या होना शुरू हो जाता है, इनका आयनन शुरू हो जाता है, इनका आयोनाइजेशन शुरू हो जाता है। और ये आयोनाइजेशन क्या होता है, इनमें चार्ज या तो पॉजिटिव कर देगा या चार्ज नेगेटिव कर देगा। जब चार्ज पॉजिटिव हो गया, जब चार्ज नेगेटिव हो गया तो किसमें परिवर्तित हो गए, वो आयन में परिवर्तित हो गए। और जब ये आयन में परिवर्तित हो जाते हैं यहाँ पे, तो ये कौन सा मंडल बना लेते हैं, ये आयन मंडल बना लेते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे एक शब्द लिखा हुआ है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो फोटोन्स, क्या लिखा हुआ है, फोटोन्स। अब ये फोटोन्स क्या बीमारी है, इसको भी समझ लो आप यहीं पे, हालांकि ये फिजिक्स में आप पढ़ोगे। सूर्य से प्रकाश आपके पास आ रहा है, मान लो सूर्य से प्रकाश कुछ इस रूप में आपके पास आ रहा है, ऐसा लगता है आपको कि सूर्य से प्रकाश, लेकिन इस प्रकार नहीं आता है सूर्य का प्रकाश। सूर्य का प्रकाश ऐसे छोटे छोटे पैकेटों में आपको मिलेगा। कैसे मिलता है सूर्य का प्रकाश? छोटे छोटे पैकेटों में आपको मिलता है। ऐसे छोटे छोटे पैकेट्स होते हैं, इससे आपको सूर्य का प्रकाश मिलता है। सूर्य का प्रकाश इन पैकेटों में आपके पास तक पहुंचता है और ये जो पैकेट है, इन पैकेट्स को कहा जाता है फोटोन्स। क्या कहा जाता है? फोटोन्स इनको कहा जाता है। और आपको अगर पुरानी क्लासेस अगर आपने अच्छे से देखी हैं तो आपको ये फोटो शब्द याद होगा। फोटो का मतलब ही क्या होता है? प्रकाश। तो प्रकाश के ये जो पैकेट होते हैं इनको कहा जाता है फोटोन्स। तो सूर्य से फोटोन्स आते हैं और ये जब सूर्य से फोटोन्स आते हैं तो कम दबाव के कारण, इन फोटोन्स के कारण और वायुमंडल के जो हल्की गैसें, इनका क्या होना शुरू हो जाएगा? आयनन होना शुरू हो जाएगा। कहाँ पे होगा ये? ये तापमंडल में होगा और इसके कारण एक नया मंडल बन जाएगा जिसको आप क्या कहोगे? आयन मंडल इसको कहोगे। और नाम आपको आखिरी मंडल का बता रहा है बाह्य मंडल, जो एकदम बाहर स्थित है। इसके इसके बारे में आप सोचो, इसके बारे में हमको ज्यादा जानकारी नहीं है। क्यों नहीं है? अभी हमने देखा था इससे पहले वाला जो मंडल था जिसको हम ताप मंडल कह रहे थे, जिसको हम थर्मोस्फीयर कह रहे थे, वहां पे वायु काफी विरल थी। लेकिन आप सोचो अब इससे भी ऊपर चले गए, इससे ऊपर चले गए तो वायु और विरल हो चुकी है। अब अब उसके बारे में आपको ज्यादा जानकारी नहीं है। ये अंतरिक्ष में पहुंच चुके हैं अब हम लोग। अब अंतरिक्ष में पहुंच चुके हैं, वहां पे हमको इतना पता है कि तापमान बहुत ज्यादा हो चुका होगा, बस इससे ज्यादा हमको बहुत ज्यादा इसकी जानकारी नहीं है। तो वैज्ञानिक लगातार इस पे क्या कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं। अभी वायुमंडल वायुमंडल के सबसे ऊपरी परत को प्रदर्शित करता है। यहाँ गैसों का घनत्व अत्यंत कम हो चुका है। वायुमंडल अत्यंत विरल हो जाने के कारण निहारिका नेब्यूला जैसा ही प्रतीत होता है। निहारिका आपको याद होगा, अगर आपको याद नहीं है तो जियोमॉर्फोलॉजी की जो शुरुआती क्लासेस है आप उनको देख सकते हो। इसके अंतर्गत आयन मंडल।
आयतन मंडल तथा चुंबक मंडल को सम्मिलित किया जाता है। अब ये आयतन मंडल और चुंबक मंडल क्या होता है, ये हमारे यूपीएससी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आप इसको ये समझ लो कि सौर पवनें जब आती हैं और आयन जो अपना मंडल है, आयन मंडल जो आवेशित कण जहाँ पे मिलेंगे, वो जब एक दूसरे से मिलते हैं तब क्या होता है, तब एक विशेष प्रकार की लाइट आपको देखने को मिलेगी जिसे अरोरा कहा जाता है। अभी आप इतना सा समझ लो, इतना ही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। रेडिएशन बेल्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मैग्नेटिक फील्ड द्वारा आकर्षित आवेशित कण पाए जाते हैं। इस मंडल में महत्वपूर्ण विशेषता है कि इसमें अरोरा बोरियोलिस और उत्तरी अक्षांश में आपको अरोरा ऑस्ट्रेलिस ये मिलेगा, आपको दक्षिणी अक्षांश में देखने को मिलेगा। तो अरोरा लाइट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। तो ये मंडल थे किसके, वायुमंडल के। किसके आधार पे हमने विभाजित किया था, ताप के आधार पे विभाजित किया था। अगर मैं कहूँ इस पूरे चैप्टर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो अभी तक हमने डिस्कशन किया है वो है सिर्फ ये ग्राफ। अगर आपको ये ग्राफ अच्छे से पता है तो बहुत आसानी से आप ये काम कर सकते हो। इसके बाद आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं है। आपको बस ये पता होना चाहिए कि कौन से मंडल में तापमान बढ़ेगा ऊंचाई के साथ या कौन से मंडल में तापमान घटेगा ऊंचाई के साथ। तो ये जो ग्राफ आप सामने देख रहे हो ये चीज बहुत आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद हम लास्ट चीज और पढ़ लेते हैं यहाँ पे। अभी तक हमने बात करी थी तापीय आधार पे हमने वायुमंडल का क्या किया था, विभाजन किया था। अब रासायनिक संगठन के आधार पर भी हम क्या करते हैं, वायुमंडल का विभाजन करते हैं। और कितने रूप में विभाजित करते हैं इसको, दो। किसके आधार पर हम कर रहे हैं, रासायनिक संगठन के आधार पर। पहला कौन सा है, सममंडल, और दूसरा है विषम मंडल। सम और विषम आप सब जानते हैं, दो चार छह आठ ये क्या है, सम संख्या है, और एक तीन पांच सात नौ ये क्या है, विषम संख्या है। तो सममंडल और विषम मंडल, होमोस्फीयर और हेटेरोस्फीयर इसको कहा जाता है। सम या मैं कहूँ होमो, दो शब्द आपको इंग्लिश में देखने को मिलेंगे। देखो पहला जो शब्द आपको देखने को मिलेगा वो है ये होमोस्फीयर, और दूसरा जो शब्द आपको देखने को मिलेगा वो आपको देखने को मिलेगा हेटेरोस्फीयर। अब दोनों में डिफरेंस क्या होता है इसको समझ लो आप, हमेशा ये बात ध्यान रखना। कहीं पे भी आपको होमो अगर शब्द नजर आ रहा है, होमो, और कहीं पे आपको हेटेरो नजर आ रहा है, होमो का मतलब आपको देखने को मिलेगा समान, और हेटेरो का मतलब आपको देखने को मिलेगा विषम। इसका मतलब इसका मतलब ऐसे समझो कि कहीं पे आ, किसी जगह पे आपको एक प्रकार के जीव जंतु देखने को मिल रहे हैं, मानो आ, एक ही प्रकार के एक जैसे, और इसमें कोई डिफरेंस ही नजर नहीं आ रहा आपको, या करीब करीब एक जैसे आपको चीजें देखने को मिल रही हैं, तो वो क्या होंगे, वो होंगी होमो।
और वहीं पे आपको विविधता नजर आ रही है बहुत सारी, तो वो क्या होंगी, हेटेरो। ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब नाम अगर आपको अच्छे से समझ गए तो इसमें आप देखो इनकी परिभाषा, इसमें कुछ भी ज्यादा नहीं है। सममंडल निचले वायुमंडल को प्रदर्शित करता है, पहली चीज समझ में आई यहाँ पे किसको प्रदर्शित कर रहा है, निचले वायुमंडल को। सागर तल से 90 किलोमीटर की ऊंचाई तक विस्तार है। इस मंडल की प्रमुख संगठन गैसें, अब आपको यहाँ पे जो गैसें हमने पढ़ी थी जैसे नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, ये सारी गैसें आपको क्योंकि कहाँ तक है, सिर्फ 80 किलोमीटर तक, तो जो भारी गैसें होंगी जो पृथ्वी की सतह के निकट होंगी वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। आ, इस मंडल को सममंडल इसलिए कहा जाता है, इसमें सभी गैसों का अनुपात प्राय एक जैसा रहता है। ठीक है, जैसे जैसे ऊंचाई बदलेगी बहुत ज्यादा बदलाव आपको देखने को नहीं मिलेंगे, करीब करीब जो अनुपात है वो सब आपको बराबर देखने को मिलेगा। अर्थात वायुमंडल के गैसीय संगठन में विभिन्न ऊंचाइयों पर इन गैसों का प्रतिशत समान रहता है। मतलब मतलब आप सतह से 100 किलोमीटर सौ दस किलोमीटर ऊपर चले गए, वहां भी नाइट्रोजन करीब करीब अठहत्तर प्रतिशत दिख रही है। 20 किलोमीटर ऊपर चले गए फिर भी नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत है। 30, 40, 50, 60, 70, 80 किलोमीटर तक आप चले गए तो आपको करीब करीब इनका जो अनुपात है वो आपको एक जैसा देखने को मिलेगा। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि जो सममंडल है जिसको आप होमोस्फीयर कह रहे हो, क्या कह रहे हो, जिसको आप होमोस्फीयर कह रहे हो, होमोस्फीयर या जिसको आप सम मंडल कह रहे हो, इसमें अगर मैं तापीय आधार पे जो वायुमंडल का हमने विभाजन किया था, जैसे याद होगा ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर, थर्मोस्फीयर और लास्ट में एग्जॉस्फीयर, है ना, क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और बाह्य मंडल। इन पांचों में से इन पांचों में से सममंडल का हिस्सा कौन कौन से होंगे? क्या ये पांचों सममंडल का हिस्सा होंगे या इनमें से चार होंगे या तीन होंगे या दो होंगे? ये आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। हिंट मैं आपको ये बता देता हूं कि इसकी ऊंचाई है 80 किलोमीटर के आसपास तक। अगर आप ये समझ गए तो आप मैं समझ जाऊंगा कि आप पूरा चैप्टर अच्छे से समझ चुके हैं। जो सममंडल होता है ये मनुष्य के लिए, ये पूरी जैव विविधता के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मनुष्य के बढ़ते आर्थिक क्रियाकलापों के कारण वायुमंडल में प्राकृतिक गैसीय संगठन एवं विभिन्न गैसों के समानुपात में अंतर आने लगा है और अव्यवस्था उत्पन्न हो रही है। इसका मतलब क्या है, हम बार बार बात करते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ रही हैं, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, वायुमंडल में लगातार परिवर्तन आ रहे हैं, तो अब इस सममंडल में भी कुछ कुछ आप देखने को मिल रहा है कि परिवर्तन आ रहे हैं। कब से आने लगे हैं? औद्योगिक क्रांति के बाद ये परिवर्तन आने लगे हैं। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए, अन्यथा यहाँ पे आपको अनुपात करीब करीब एक जैसा देखने को मिलेगा। ये ये स्लाइड मैं आपको नहीं बताऊंगा। वो क्यों नहीं बताऊंगा? क्योंकि इसमें सिर्फ एक उदाहरण दे रखा है। उदाहरण ये कि आज से आ, अगर आप 200 साल पहले चले जाओगे तो क्या, किस आधार पे गैसें थी, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा क्या थी। आज उसके बाद 100 साल और आगे चले तो फिर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा क्या हुई, और फिर आज कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी हो चुकी है। इसका मतलब ये आपको ये बता रहा है कि सममंडल में भी मनुष्य की गतिविधियों के द्वारा क्या हो रहा है, बदलाव आ रहे हैं। अगर मनुष्य की गतिविधियां ना होती तो क्या होता, तो करीब 80 किलोमीटर अगर सतह से ऊपर आप चले जाओगे तो गैसों के अनुपात में बहुत ज्यादा परिवर्तन आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद आ, इसके बाद है विषम मंडल, जिसको हेटेरोस्फीयर कहा जाता है। ये 90 से 100 की दस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर पाया जाता है। इस मंडल में रासायनिक एवं भौतिक गुणों में बहुत ज्यादा अंतर पाए जाते हैं। अब इसमें बहुत सारी परतें पाई जाती है ना, हमको सिर्फ इनका नाम याद रखना है, हमको ज्यादा कुछ याद नहीं रखना है विषम मंडल में। और ये विषम मंडल में परिवर्तन क्यों आते जाते हैं? क्योंकि वहां पे आ, विरल है, फोटोन्स आ रहे हैं लगातार, वहां पे रिएक्शंस हो रही है, जिसके कारण वहां पे बहुत सारा परिवर्तन होता जाता है। पहला आणविक नाइट्रोजन परत, जिसे कहा जाता है मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन लेयर। अब नाम आपको बता रहा है कि यहाँ पे अत्यधिक क्या होगी, यहाँ पे अत्यधिक होगी नाइट्रोजन। दूसरा एटॉमिक ऑक्सीजन परत, एटॉमिक ऑक्सीजन परत, यहाँ पे एटॉमिक ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज्यादा होगी। हीलियम परत, और लास्ट में आपको देखने को मिलेगा एटॉमिक हाइड्रोजन परत, जो सबसे ज्यादा ऊंचाई पे आपको देखने को मिलेगी। अब इसमें भी आप देख रहे हो कि आ, सबसे पहले नाइट्रोजन देखने को मिल रहा है, हालांकि ये एटॉमिक नाइट्रोजन है ना, इसमें कुछ चेंजेस होते हैं, लेकिन आपको इतने डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है। हम लोग केमिस्ट्री का पेपर नहीं दे रहे हैं, हम लोग ज्योग्राफी का पेपर दे रहे हैं। तो आपको मुख्यतः ये पता होना चाहिए कि सममंडल में गैसों के अनुपात में परिवर्तन नहीं होता है, विषम मंडल में ये अनुपात में परिवर्तन हो जाती है। जो विषम मंडल होता है, जो हेटेरोस्फीयर होता है, उसमें बहुत सारी लेयर्स पाई जाती हैं, जिसमें सबसे निचली जो लेयर है उसको कहा जाता है एटॉमिक नाइट्रोजन लेवल, उसके ऊपर जो लेयर है, उसके ऊपर जो परत है उसे कहा जाता है एटॉमिक ऑक्सीजन परत, उसके ऊपर जो है उसे कहा जाता है हीलियम परत, और और ऊपर अगर आप चले गए तो आपको देखने को मिलेगी एटॉमिक हाइड्रोजन परत, इसको कहा जाएगा। और इसकी ऊंचाई आपको पता होनी चाहिए, 90 से करीब 10,000 किलोमीटर की ऊंचाई पे आपको ये देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने क्या खत्म कर लिया, हमारा एटमॉस्फेयर हम लोगों ने यहाँ पे खत्म कर लिया, हमने यहाँ पे वायुमंडल खत्म कर लिया है। अब वायुमंडल में तापमान में बहुत सारे बदलाव होते हैं, वायुमंडल में तापमान कैसे चेंज होता है, ये सब चीजें हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। क्लास की पीडीएफ आपको पता है कहाँ मिल जाएगी, आपके खुद की टेलीग्राम चैनल पे। खुद का आपका टेलीग्राम चैनल कौन सा है, मुकुल भारद्वाज Geography नाम से ये चैनल है, यहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी।
आपको क्या करना है, कल मिलेंगे फिर आ, इस तापमान के साथ, टेम्परेचर के साथ, वायुमंडल में क्या कैसे तापमान बदलाव होता है, क्या क्या चीज़ें होती हैं। तब तक ये जो वायुमंडल की संरचना और संगठन है ये आप अच्छे तरीके से समझ लो, अच्छे तरीके से रिवाइज कर लो, ठीक है। आप शॉर्ट नोट्स बनाओ और जितने ज़्यादा आप यहाँ पर डायग्राम्स आप बना सको उतने ज़्यादा डायग्राम्स और आ, सिर्फ ग्राफ बना के काम चलाने की कोशिश करो, क्योंकि वही चीज़ें आपके काम में आएंगी। सेशन को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट सेक्शन में बताना क्लास कैसी लगी। अपन लोग कल मिलते हैं फिर से, तब तक अपना ध्यान रखना, रिवाइज करना। जय हिंद, जय भारत।
हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।